मैं आर्टी एक्षन कमीटी का चेर्मेन शाइद शरीफ बात कर रहा हूँ दिक्कतों के साथ आज शाम पांच बजे से प्रक्रिया आर्टी की आउनलाइन शुरू ही मारास्टा में लेकिन वही दिक्कते आ रहे हैं इसके पूर जहां पे एडमीशन मिलने के बाद भी एडमीशन नहीं हुआ था क्योंके लॉंगिट्यूट और लैक्टिट्यूट की लिंक बराबर नहीं हो रही पेस्ट नहीं हो रही यह नजारा आपके सामने आप सुएम देखते हैं कि आप लोग बार बार यह कहते हैं कि अभी प्रक्रिया चालू हो गई है लेकिन प्रक्रिया ढंक से शुरू तो होए बराबर काम तो करें सिस्टम तो बनाया है इसलिए मैंने केस स्टडी आपको हमने आज एक सेंटर का विलिट करके उसका आपको वीडियो में दिखा रहा हूँ कि जो फॉर्म भर रहे हैं उनको किस तरीके से दिक्कत आ रही है और इस तरीके से अगर आपके फॉर्म भरे जाएंगे तो फॉर्म भरने के बाद भी आपका लकी ड्रॉ में नंबर आएगा लेकिन आपका नंबर नहीं लगेगा क्यूंकि आपकी मैपिंग गलत है अच्छा और इसके अलावव कोई प्राबलम पॉरी यह जो रहा है यहीं पे उन्होंने यह भी बताया कि जो नाम इंग्लिश में लिखा जा रहा है वो मराटी में कर्ण नहीं हो रहा है जो कि अटो अगर आपको ऐसा लगता है कि प्रक्रिया में ऐसी कटनाईयों के साथ जाए तो यह जाके नहीं जाके वही बराबर है इससे बेटर है कि इसकी दुरुस्ती हो जाए इसके बाद में प्रक्रिया में आप शामिल हो आटी एक्षिन कमिटी के चेर्में शाही श्रीफ थैंक्यू सो मच आप हमारे पहले की वीडियो देखिए लाइक करिए और आप शेयर करिए जो भी दिक्कते हैं और आपको एक और बात बता दू कि आपके दो बच्चे है तो उनके भी एडमीशन हो सकते आटी में ऐसे जरू नहीं है ध्यान रखिए थैंक्यू सो मच